चतिसगर तेंदुपत्ता फड मुंशी संग ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है कटगोरवन मंडल के दीएफो को चतिसगर के मुख्य मंतरी के नाम ग्यापन सौपते हुए चार साल पहले गोशना पत्र में किये गए वादे को याद दिलाया और कहा मांग पूरी नहीं होती है तो चतिसगर तेंदुपत्ता फड मुंशी संग प्रदेश व्यापी उग्र आंदोलन करने को बाध्य हो जाएगा अपनी मांगों को लेकर अब चतिसगर तेंदुपत्ता फड मुंशी संग सरकार के खिलाफ विरोध में उतर गया है संगठन द्वारा मांग की गई है कि विगयत सन 1988-89 से विकारी रत हैं और शासन की जन कल्याड कारी योजनाओं को तेंदुपत्ता संग्रह को तक पहुचा कर लाभानवित करते आ रहे हैं कॉंग्रिस ने घुशडा पत्र में कहा था कि हमारी कॉंग्रिस की सरकाराने पर दस दिन के अंदर पढ़ मुंशीयों को कमिशन छोड़ कर एक हजार प्रती महा मान्दे दिया जाएगा जो आज तक लागू नहीं किया गया कटगोरा डियाइपो को मुख्यमंद्रे के नाम ग्यापन सौपते हुए उन्होंने कहा कि हमारे भविश्य एवं जनहित को ध्यान में रखते हुए अपने कारिय पर कारेरत रहते हुए हमें हरताल की अवशक्ता नहीं है और कहा कि आपके द्वारा अपने घुशडा पत्र में या घुशना किया था कि यदि हम लोग का सरकार आता है तो दस दिन के भीतर में फर्मुन्सियों का मांग को पूरा किया जाएगा और आज चार साल बीच चुका है उन्होंने वादा किया था कि जैसे ही हमारी सरकार बनेगी एक हजार रुपया प्रतीमा कमिशन छोड़ कि सभी फर्मुन्सियों को मांदे की रूप में दिया जाएगा लेकिन आज तक के उस विशा में किसी प्रकार की कोई अमल नहीं किया गया इसलिए हमारे जितने भी फर्मुन्सि भाई हैं बड़े दूर दराज से यहां पर आये हैं और आज हम एक सुचना के रूप में प्रकार तक आप पहुचाईए सहित अन्य विभाग के कर्मचारी शामिल हैं इसकड़ी में अब पड़ मुन्शी कर्मचारी संग भी जुड़ गिया है देखने वाली बात होगी कि कर्मचारियों की मांगो को लेकर सरकार क्या रूख अपनाता है वियो रिपोर्ट ग्रांडेसे न्यूज